Hey everybody, hello and welcome back to our channel Info Island. तो गाइस जैसे कि हम सब जानते हैं UP Police Constable के एग्जामिनेशन चल रहे हैं और जिसका आपका 30 और 31 अगस्त 2024 को भी एग्जाम लगा हुआ है। आप लोगों में से जिन भी कैंडिडेट्स का 30 और 31 अगस्त 2024 को एग्जाम है तो प्लीज़ वो ये हमारा आज का वीडियो देखना बिल्कुल नहीं भूलना, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हिंदी के और रीजनिंग के आपके साथ शेयर करने वाले हैं जो कि आपको 100% आपके 30 और 31 के एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो गाइज ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। अगर आपने एग्जाम नहीं दिया है, अगर आपका एग्जाम लगा हुआ है और अगर आप UP Police Constable के अलावा भी किसी और एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो वीडियो को जरूर से पूरा देखना, क्योंकि ये जो सेलेक्टेड क्वेश्चंस आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ये किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आप उठा के देख लेना, आपको हिंदी और रीजनिंग में पूछे जाएंगे, हंड्रेड एंड हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे। तो गाइज अभी हम देख लेते हैं किस तरह के क्वेश्चंस हैं। और चैनल पर नए हो, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से जाओ, what are you waiting for, जल्दी से जाओ चैनल को सब्सक्राइब कर लो। नोटिफिकेशन बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल मत भूलना, because that is the only link between you and us for being together, जिससे कि हम जैसे ही किसी न्यू वीडियो के साथ आएंगे आपको उसका नोटिफिकेशन तुरंत से आपके पास मिल जाएगा। So guys let's begin and look for the important questions. तो गाइस सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे जो पूछा जाएगा वो है कि कवि शब्द का जो स्त्रीलिंग शब्द है वो क्या होगा। तो गाइस बात करें कवि शब्द की, उस आपको ऑप्शन में तीन चार ऑप्शन दिए जाएंगे जिसमें कि कवयित्री जो होगा that is the correct answer, जो कि है आपका कवि शब्द का स्त्रीलिंग शब्द। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, कौन सा शब्द सदा बहुवचन में ही प्रयोग होगा। आपको चार ऑप्शंस दे रखे हैं, शिशु, भक्ति, पुस्तक या फिर प्राण। तो गाइस बात करें शिशु, भक्ति और पुस्तक की, तो ये तो है, ये आप उसको एक वचन में भी यूज कर सकते हैं, लेकिन जो प्राण है ये हमेशा और हमेशा बहुवचन में ही प्रयोग किया जाएगा। तो this is the correct answer. Next question, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं दिया गया है। तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शंस दिए गए हैं। संस्कृत में तीन वचन होते हैं, हिंदी में दो वचन होते हैं, हिंदी में दो लिंग होते हैं और संस्कृत में हिंदी की तरह ही दो लिंग होते हैं। तो गाइज बात करें इन तीन ऑप्शन की, तो ये तीन ऑप्शन आपको बिल्कुल सही दिए गए हैं। संस्कृत में तीन वचन होते हैं, यस। हिंदी में दो वचन होते हैं, यस। हिंदी में दो लिंग होते हैं, अ वेरी बिग यस। लेकिन ये जो आपको फोर्थ ऑप्शन दे रखा है कि संस्कृत में हिंदी की तरह दो लिंग होते हैं, जी नहीं, संस्कृत में तीन लिंग होते हैं। तो ये जो आपका स्टेटमेंट है ये गलत है। So this is the correct answer, क्योंकि आपसे यही पूछा गया था कि कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संख्याओं के साथ आने वाली विभक्तियों को क्या कहा जाता है? तो guys wish list is the correct answer. Hindi वचन में वचन कुल कितने प्रकार के होते हैं? तो दो वचन होते हैं, जैसे दो तरह के वचन होते हैं, एक वचन और बहुवचन, जो कि हम हिंदी में देखते हैं। लिंग की दृष्टि से दही, दही यानी कि कर्ड जो है वो पूछा गया है आपको, वो क्या होता है? तो गाइस लिंग की दृष्टि से अगर उसे देखा जाए तो वो पुल्लिंग होता है।
अगला सवाल है, कर्ता के साथ ने का जब आप प्रयोग नहीं करते हैं, कर्ता के साथ ने का प्रयोग ना होना किस उपभाषा की प्रमुख विशेषता होती है? तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शंस दिए गए हैं, पूर्वी हिंदी का, पश्चिमी हिंदी का, राजस्थानी हिंदी का या फिर पहाड़ी हिंदी का। तो गाइज यहाँ पर पूर्वी हिंदी जो आपको दिया गया है that is the correct answer. जो पूर्वी हिंदी है वो उसका प्रमुख विशेषता आप देख सकते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋषि का स्त्रीलिंग शब्द क्या होता है? तो ऋषि का इज द करेक्ट आंसर. निम्नलिखित में से कौन सा स्त्रीलिंग है आपको बताना है, उत्साह, चक्रव्यूह, मृत्यु या संकल्प। तो गाइज मृत्यु is the correct answer. Next है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग शब्द नहीं है? यहाँ पर आपको बताना है स्त्रीलिंग शब्द जो नहीं है, सुबह, दोपहर, साय या फिर दिन। तो गाइस सुबह, दोपहर, साय जो है ये आपके स्त्रीलिंग शब्द हैं, लेकिन जो दिन है वो स्त्रीलिंग नहीं है। जैसे कि हम बोलते हैं, हम ये कभी नहीं कहेंगे कि दिन होती है, दिन होता है, राइट। तो दैट इज नॉट स्त्रीलिंग, that is पुल्लिंग। ओके, अगला है, सुंदरता में कौन सा संज्ञा होता है? तो गाइस भाववाचक संज्ञा होती है। मित्र का भाववाचक क्या होगा? तो मित्र का भाववाचक आपका हो गया मित्रता। अगला है, संज्ञा से बने विशेषण में से कौन सा अशुद्ध है? तो यहाँ पर आपको चार संज्ञा विशेषण है जिसमें कि जो अशुद्ध है वो आपको बताना है। धन धनिक, सुख सुखी, दिन दैनिक और बंगाल बंगाली। तो गाइज यहाँ पर जो धन धनिक है वो आपका अशुद्ध है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, अरे जरा इधर तो ये आपको दिया गया है, इसमें कौन सा अव्यय है? तो गाइज इसमें विस्मयादिबोधक अव्यय है। अगला सवाल, निम्नलिखित शब्दों में कौन सा स्त्रीलिंग शब्द नहीं है? रोटी, पूड़ी, पानी, नदी। तो गाइज बात करें रोटी, पानी और नदी की, ये तीनों ही शब्द स्त्रीलिंग हैं, जिसमें हम बोलते हैं नदी बहती है, रोटी पकती है या पानी से भी रिलेटेड बन जाएगा, लेकिन जो पूड़ी है वो आपका स्त्रीलिंग शब्द नहीं है। अगला है, कारक के कुल कितने भेद होते हैं? तो गाइज आठ इज द करेक्ट आंसर. कौन सा स्त्रीलिंग शब्द है? मित्र, सूचना, उपहार या फिर अध्याय। तो गाइज जो सूचना है दैट इज द स्त्रीलिंग शब्द आउट ऑफ दीज फोर। अगला है, निम्नलिखित शब्दों में से पुल्लिंग शब्द कौन सा नहीं है? रत्न, मोती, नकल या फिर बचपन। तो गाइज बात करें नकल की तो वो आपका पुल्लिंग शब्द नहीं है, वो एक स्त्रीलिंग शब्द है। यस, नकल। अगला है, भूखे को अन्न दो और प्यासे को जल, ये वाक्य जो है ये किस प्रकार का कारक है? तो गाइज यहाँ पर आ जाएगा आपका संप्रदान कारक। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्दों में किसी एक का लिंग परिवर्तन हिंदी भाषा में प्रचलित नहीं है, जो कि किसका नहीं है? जो कि कोयल का नहीं है। आप देख सकते हैं चाचा का है, बहन का है, भैंस का है, लेकिन कोयल का नहीं है, तो कोयल is the right answer. Next question, pulling और स्त्रीलिंग में से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शंस दिए गए हैं, मोटा मोटी, धोबी धोबिन, दाता दानी और तेली तेलिन। तो बाकी जो तीन युग्म हैं, मोटा मोटी, धोबी धोबिन, धोबी धोबिन और तेली तेलिन, ये तीनों सही है, लेकिन दाता और दानी जो है ये युग्म जो आपको दे रखा है पुल्लिंग और स्त्रीलिंग का, ये सही नहीं है।
नेक्स्ट है, नीचे दिए गए शब्दों में से पुल्लिंग शब्द कौन सा है? दया, निर्धनता, बुढ़ापा या फिर दुर्घटना। तो इसमें बुढ़ापा शब्द जो है वो आपका पुल्लिंग है। अगला है, निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द कौन सा है? घास, आय, व्यय और नहर। तो यहाँ पर जो व्यय शब्द आपको दे रखा है ये आपका है पुल्लिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा शब्द स्त्रीलिंग नहीं है? झुरमुट, अत्येश, अंत्येष्टि या इच्छा या निराला। तो ये जो निराला शब्द है ये आपका स्त्रीलिंग नहीं है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द कौन सा है? सरसों, मकई, सारस या मूंग। तो जो ये सारस शब्द है ये आपका है पुल्लिंग। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? आय, व्यय, नहर। तो व्यय is the correct answer. Next question है, निम्नलिखित शब्दों में से पुल्लिंग शब्द का चयन करना है आपको, जहां पर आपको ऑप्शंस में दे रखे हैं सूची पत्र, किताब, गंगा या प्रसाद। तो यहाँ पर आप ऑप्शंस में देख सकते, ओ सॉरी, सूची पत्र, किताब, गंगा या सांसद। तो गाइस जो यहाँ पर सूची पत्र आपको दे रखा है वो बिल्कुल सही है और वह एक पुल्लिंग शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैं काम से जा रहा हूं, इस वाक्य में से का कारक क्या है? से का कारक आपको यहाँ पर बताना है, काम से जा रहा हूँ, ठीक है, आपको से का जो कारक है वो बताना है। तो संप्रदान है, करण है, अपादान है या अधिकरण है, तो वो है करण समास, ओ सॉरी करण कारक। नेक्स्ट है, कर्म कारक के लिए प्रयुक्त होने वाला चिन्ह कौन सा होता है? तो को, को जो होता है that denotes कर्म कारक, उसको लाइकवाइज। ओके, निम्नलिखित शब्दों में एक पुल्लिंग है, उसे चयनित करना है। तो पानी, नदी, रोटी या बकरी। तो नदी, रोटी, बकरी जो है ये आपके स्त्रीलिंग है, लेकिन जो पानी है ये पुल्लिंग है। राष्ट्र की भाववाचक संज्ञा बतानी है, वो होती है राष्ट्रीयता। साधु का स्त्रीलिंग शब्द क्या होगा? साध्वी। ओके, वर्णों के उस समूह को जिससे कोई निश्चित अर्थ निकलता हो उसको क्या कहा जाता है? शब्द, वर्ण, वर्ण समूह या वक्तव्य। तो शब्द is the correct answer. Hindi भाषा की लिपि कौन सी है? द्रविड़, देवनागरी, रोमन या ब्राह्मी। तो Devanagari is the correct answer. Hindi भाषा में बोलियों की, यानी कि जो आप लैंग्वेजेस यूज करते हो, जो बोली यूज करते हो, उसकी संख्या कुल कितनी है? अठारह। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द यौगिक का उदाहरण है? तो यहाँ पर जो विद्यार्थी यूज किया गया है, पूर्ण यौगिक यानी कि ऐसे गाइज वो होते हैं शब्द जिनको आप संधि विच्छेद कर सकते हो, तो आपको उसका उदाहरण देना है जिसका आप संधि विच्छेद कर सकते हो। तो यहाँ पर जो विद्यार्थी है आप उसको आराम से विद्या प्लस अर्थी करके उसको आप संधि विच्छेद कर सकते हो, that is your यौगिक का उदाहरण गिवन here.
नेक्स्ट है, निम्नलिखित वर्णों में से कौन ऊष्म वर्ण है? तो श लेटर जो है आपका वो ऊष्म वर्ण कहलाता है। राम धीरे धीरे पढ़ता है, इस वाक्य में धीरे धीरे शब्द जो है वो क्या है? वो विशेषण है, वो सर्वनाम है या क्रिया विशेषण है या अव्यय है? देखिए राम क्या कर रहा है, क्रिया क्या है, राम पढ़ाई कर रहा है, राइट, राम राम पढ़ता है, लेकिन विशेषण जो है जो कि बता रहा है कि क्रिया क्या कर रही है, वो धीरे धीरे पढ़ रही है, धीरे धीरे पढ़ता है, तो जो धीरे धीरे हो गया वो आपका यहाँ पे क्रिया विशेषण हो गया। अगला है, जगदीश में कौन सी संधि है? स्वर, व्यंजन, विसर्ग या फिर कोई भी नहीं, व्यंजन। संज्ञा के प्रकार नहीं है, तो संज्ञा के गाइस व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक, ये तीनों संज्ञा के प्रकार होते हैं, लेकिन देशवाचक कोई किसी भी तरह का उसका प्रकार नहीं है। भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत क्या आते हैं? तो पशु पक्षी आदि, दिशाएं आदि, आभूषण आदि या फिर गुण दोष आदि। तो भाव, भाव जो आप देखेंगे जिसमें भाव व्यक्त हो रहा है, तो जो गुण और दोष है ये दोनों ही भाव हैं, तो वो भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आ गए। कि समूह में सभी सर्वनाम प्रश्नवाचक होंगे, तो प्रश्नवाचक यानी कि जिसमें क्वेश्चन फॉर्म हो रहा है, जिसमें कि कौन, क्या, कितने, किसने, कहाँ वगैरह वगैरह वगैरह, तो जिसमें सभी सर्वनाम प्रश्नवाचक हैं वो आपका ऑप्शन ए है, कौन, क्या, किसने, क्योंकि बाकी तीनों में आ, कुछ प्रश्नवाचक है, बाकी सब नहीं है। पुस्तक में कौन विशेषण बनेगा? तो पुस्तकीय जो है वो पुस्तक का विशेषण हो गया। मदन काली पतलून पहनकर खेलने आया, इसमें विशेषण क्या है? तो गाइज क्रिया क्या हो रही है, क्रिया की हमने बात करी, तो मदन पतलून पहनकर खेलने आया है, ये हो गया, खेलना क्रिया हो गई। लेकिन यहाँ पर जो काली है, विशेषता जो बता रहा है, वो कलर जो डिनोट कर रहा है या डिफाइन कर रहा है, वो हो गया आपका काली, तो वो आपका विशेषण हो गया। निम्न में से कौन सा पाठ्य पुस्तक का गुण नहीं है? तो शुद्धता, उपयुक्तता, क्रमबद्धता सब है, लेकिन अशुद्धता नहीं है। हिंदी के शब्दों का लिंग निर्धारण करके आ, किसके आधार पर होता है? तो वो क्रिया के आधार पर होता है। हरियाली क्या है? तो हरियाली आपकी जो है ये भाववाचक संज्ञा है। लोगों ने शोरगुल करके डाकुओं को भगाया, इस वाक्य में आपको कारक बताना है। तो कर्म कारक है, क्या करके उन्होंने डाकुओं को भगाया, शोरगुल करा, हल्ला गुल्ला मचाया, उसे चोर जो थे वो भाग गए, तो कर्म कारक हो गया। को और के लिए किस कारक के चिन्ह हैं? तो गाइस को और के लिए जो होता है ये संप्रदान कारक के चिन्ह है। लड़का पेड़ से गिरा, उपरोक्त वाक्य में कारक बताना है आपको, तो यहाँ पर अपादान कारक is the correct answer. निम्नलिखित वाक्य में क्रिया विशेषण युक्त वाक्य कौन सा है? मैं कल नहीं जाऊंगा, यह फूल सुंदर है, हवा धीरे धीरे बह रही है, आज हम स्कूल जाएंगे। तो यहाँ पर हवा धीरे धीरे बह रही है जो है ये क्रिया विशेषण हो गया, ठीक है। क्रिया भी हो गई, क्या हो रहा है, हवा बह रही है, किस तरह से बह रही है, धीरे धीरे बह रही है, तो आपका विशेषण भी यहाँ पे क्रिया विशेषण भी है।
रीतिवाचक क्रिया विशेषण कुछ क्या होगा? अत्यंत, आजकल, कदाचित या बाहर। तो रीतिवाचक आपका कदाचित हो गया। ओके गाइज, ये थे वो सारे इंपॉर्टेंट हिंदी के क्वेश्चंस। अब हम देख लेते हैं रीजनिंग के कुछ क्वेश्चंस। ओके गाइज, इसमें आपको क्या करना है, जिस तरह से हवा महल जयपुर से रिलेटेड है तो विश्वनाथ मंदिर किस चीज से रिलेटेड होगा, किस जगह से रिलेटेड होगा। आपके पास ऑप्शंस में गिवन है इलाहाबाद, मथुरा, उज्जैन, वाराणसी। तो गाइज जैसे कि हम सब जानते हैं हवा महल जो है जो जयपुर में स्थित है। ओके, तो इसी तरह से आपको सिंपली देख लेना है कि विश्वनाथ मंदिर कहाँ पर लोकेटेड है, वहाँ विश्वनाथ मंदिर कहाँ पर सिचुएटेड है। तो विश्वनाथ मंदिर जो है वो आपका वाराणसी में लोकेटेड है एंड बिकॉज वो वाराणसी में है तो Varanasi is the correct answer. Series का नेक्स्ट जो वर्ड होगा वो हो जाएगा वाराणसी। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी तरह से आपको देख लेना है, रक्त जो है वो हृदय से रिलेटेड है तो वायु कहाँ से रिलेटेड होगा? ओके, तो वायु आपका हो गया फेफड़े से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर अस्पताल से अगर रिलेटेड है तो इसी तरह से गैराज कहाँ, किस चीज से रिलेटेड है? तो गाइस डॉक्टर आपको कहाँ मिलते हैं? अस्पताल में, राइट। तो गैराज आपको कहाँ पे, गैराज में आपको कौन मिलेगा? मैकेनिक्स। तो mechanic is the correct answer. Next अब सीरीज में देखो 50, 65, 101 आपको गिवन है, तो आपसे पूछा गया है कि नेक्स्ट जो डिजिट होगी वो कौन सी होगी। तो जब, जब इसको आप सॉल्व करोगे तो you will get a number 121, जिसमें प्लस वन, क्योंकि सीरीज को जब आप सॉल्व करोगे तो प्लस वन लगाना होगा। तो जब आप 121 प्लस 1 करोगे तो दैट विल बी 122, तो 122 is the correct answer. Okay guys, that is all for today. Those were the very important Hindi and reasoning questions जो कि आपको आपके कल यानी कि 30 अगस्त के पेपर में देखने को 100% मिलेंगे। अगर आप यूपी पुलिस का पेपर दे रहे हो तो भी वीडियो पूरा देखना, नहीं दे रहे हो तब भी देखना, क्योंकि ये हैं वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपको हर कॉम्पिटेटिव एग्जाम में हेल्प करेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो don't forget to like, share and subscribe to our channel Info Island, because this is the only platform जहाँ पे आपको हर एक कॉम्पिटेटिव एग्जाम से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिलेगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much for watching. We will see you in our next video. Till then, all the very best to all the candidates.